हेलो, मैं Shipra अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत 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 स्वागत करती हूँ। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और मैं सबसे पहले आप लोगों को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ। नया साल मुबारक हो। तो मैं इसके साथ आप लोगों के लिए लेके आ रही हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा, जो कि घर में बनने वाला है बेसन का हलवा। और आप लोग ज़रूर उसको बनाइएगा और मेरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट से देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा। आप लोग क्या करते हो कि भगा भगा के देख लेते हो, तो उसमें का माय जो ना वो बारीकियां रहती है ना, उसको आप लोग स्किप कर देते हो। तो वो फिर आप लोग बोलते हो कि नहीं आपके जैसे नहीं बना, आपके जैसे नहीं बना। उसको शुरू से लेकर लास्ट प्लीज़ देखिएगा, तभी आपको मेरे तरह से बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। बाज़ार से आपको मीठा में लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे कि मेरे यहाँ आज मैं मीठा में अपने यहाँ वही बनाई हूँ, तो इसलिए आपको बोल रही हूँ। और मेरे वीडियो ढेर सारी शुभकामनाएं दीजिएगा और लाइक सब्सक्राइब शेयर करिएगा। अगर मेरे तरफ से कोई भी कड़वाहट हो तो उसको भुला के मीठा खाकर मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब शेयर करिएगा। इसी के साथ लेके चलती हूँ रेसिपी बनाने के लिए, जो कि है बेसन का हलवा। तो बनाते हैं, उसके बाद से फिर मिलती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ, बहुत ही टेस्टी होता है। ये है बेसन, जो कि बेसन का हलवा आज मैं बनाने वाली हूँ। नया साल में आप लोगों को मीठा खिलाने के लिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि इसका हलवा आप लोगों को खिलाऊँ और आप लोगों को अच्छा लगे। तो चलते हैं बनाने के लिए। हाई हो गया है अब गरम। अब इसमें मैं डालूंगी इसमें एकदम शुद्ध देसी घी। तो मैं इसमें ना एक बड़ा चमचा से एक चमचा घी को डाल ले रही हूँ। ये देखिए, अगर मेरे को कम पड़ेगा तो थोड़ा सा बाद में डाल लूँगी, लेकिन अभी इतने में मैं कर इसको भूनूंगी। तो ये ना जब गर्म हो जाएगा घी अच्छे से, तो ये देखिए मेरा घी हो गया है गरम। अब मैं डालूंगी इसमें, इसको ना आपको बेसन को अच्छे से छान लेना है, चाल लेना है। उसके बाद से मैं इसमें डाल रही हूँ एक बाउल, ये है बेसन। तो ये देखिए, और इसको ना ज़्यादा तेज़ आंच पर आपको नहीं भूनना है, थोड़ा सा मीडियम पे आप धीरे धीरे ये भूनोगे तो बहुत अच्छा से भुनाएगा, तभी टेस्ट में ये अच्छे से आएगा आपको। तो ये देखिए कैसे मैं बना रही हूँ, आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है हलवा इसका।
तो ये देखिए मेरा थोड़ा सा और घी को इसमें डाल ली हूँ। एकदम मिठाई भी आपको फेल हो जाएगा। नया साल में मैं मीठा में यही आज अपने घर परिवार के लिए बना रही हूँ। अगर आपको भी बनाना होगा तो बना सकते हैं। देखिए मैं एकदम मीडियम आंच पर इसको धीमे आंच पर भून रही हूँ, क्योंकि बेसन ना अगर तेज़ आंच पे आप भूनोगे ना तो बहुत जल्दी ही जल जाएगा और उसमें टेस्ट नहीं आएगा और जलने का खुशबू आएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए इसको मीडियम आंच पर ही आप अच्छे से भूनिएगा। तो इसको ना अभी इसमें से इतना अच्छा खुशबू आता है, हल्का सा ये ना जब मैरून कलर हल्का सा रेड होगा ना तो मैं इसमें चीनी और शक्कर और पानी डालूंगी। तब तक मैं इसको आराम से धीरे धीरे भून रही हूँ। देखिए तो ये देखिए एकदम इसका कलर परफेक्ट आ गया है। जितना मैं अब ना आपको क्या, जितना आप जिस बाउल से आप लिए थे बेसन ना उसी में से शक्कर को ले लेना है। मेरा ना थोड़ा सा बहुत मोटा शक्कर है तो इसलिए मैं थोड़ा सा कम ली हूँ। उसके बाद से आपको उसी से एक कटोरी पानी डालना है। ये देखिए, और इतना टेस्टी होता है ना कि आप तो ये देखिए गाइस, बिल्कुल 5 मिनट में आप एकदम देखिए ये बन के ऐसा होगा ना कि इसमें बिल्कुल कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। थोड़ा सा इसमें घी ज़्यादा आप डालेंगे तभी ये अच्छा बनेगा। और ये देखिए मेरा हलवा हो गया है रेडी। अभी आपको इसमें ना थोड़ा सा मैं डालूंगी छोटी इलायची। तो इसमें मैं छोटा सा इलायची 2 बुक के डाल दी हूँ, उससे बहुत अच्छा ही खुशबू आता है। उसके बाद से ये देखिए मेरा हलवा बन गया है। मैं इसको अभी सर्व करके आपको दिखा रही हूँ। तो ये देखिए मैं इसमें अपना निकाल ली हूँ ये कटोरा बाउल में। उसके बाद से मैं इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ, जो कि है बादाम। ये बहुत ही अच्छा लगता है। अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, कोई बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा सुंदर दिखने के लिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ।
आप लोगों को अच्छा लगा बेसन का हलवा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। इसी के साथ साथ मैं बोल रही हूँ नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं, नौ वर्ष मंगलमय हो। और मेरे वीडियो को प्लीज़ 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 ढेर सारी खुशियाँ दीजिए। Bye bye.